Hello friends, RSS teaching centre में आपका स्वागत है। आज हम दरोगा का अगला सेट स्टार्ट करते हैं। इससे पहले और सेट स्टार्ट कर चुके हैं, यदि नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके दे सकते हैं। तो आप फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से अब स्टार्ट करेंगे और ध्यान दीजिएगा, दरोगा के लिए और बिहार एसएससी के लिए या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए हम हिस्ट्री का भी स्टार्ट किए हुए हैं, तीन वीडियो अपलोड किए हैं। यदि नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो हम फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। सार्वजनिक पद का अधिकार कैसा अधिकार है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नागरिक अधिकार। कैसा अधिकार है? नागरिक अधिकार है। तो हम देखिए बात करते हैं जो अनुच्छेद सोलह में उप यानी कि उपबंधित करता है कि राज्य के जो अधीन किसी भी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता होती है। डायरेक्ट हम कह सकते हैं जो सोलह अनुच्छेद में है, यानी कि यानी कि कह सकते हैं सोलह अनुच्छेद में सरकारी नौकरी का वर्णन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है क्या? सेकंड क्वेश्चन की बात करेंगे तो सेकंड क्वेश्चन में क्या कर रहा है? कर रहा है विदेश भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधित्व मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में कौन करता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा अध्यक्ष करता है। और लोकसभा अध्यक्ष यानी कि भारतीय संसदीय समूह का पदेन अध्यक्ष होता है, जो लोकसभा अध्यक्ष के सलाह से ही विभिन्न संसदीय प्रतिनिधित्वों को क्या करता है, विदेश भेजा जाता है, यानी कि भेज सकता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है निम्न में से किसे संसद सदस्य न होते हुए भी संसद को संबोधित करने का अधिकार प्राप्त है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अटॉर्नी जनरल। भारत का अटॉर्नी जनरल यानी कि महान्यायवादी। और महान्यायवादी की बात करेंगे तो महान्यायवादी का वर्णन अनुच्छेद छिहत्तर में है। भारत का अटॉर्नी जनरल यानी कि संसद का सदस्य नहीं होता है, लेकिन वह संसद में संबोधित कर सकता है। और कहेगा इसका वर्णन अनुच्छेद किसमें है? तो अनुच्छेद छिहत्तर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम इस वीडियो में ज़्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, नेक्स्ट वीडियो लाएंगे ना उसमें डिस्कशन करेंगे। इसमें थोड़ा सा सौ क्वेश्चन करवाना है तो थोड़ा सा तेज़ी में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में करा है कि संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है, बी आर अंबेडकर। कौन है? B R Ambedkar.
बात करते हैं 29 अगस्त, यानी कि 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा ने नवीन संविधान का प्रारूप तैयार करने का एक प्रारूप समिति का गठन किया गया। आज जिनके अध्यक्ष कौन हुए? बी आर अंबेडकर हुए। यानी इसमें सात सदस्य था, प्रारूप समिति में सात सदस्य था, और जिनका जो अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि हमारे राष्ट्रीय ध्वज में, हमारे राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में स्थित धर्म चक्र का रंग कैसा होता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, गहरा नीला हो जाएगा, गहरा नीला हो जाएगा। यानी कि हमारे राष्ट्रीय ध्वज के मध्य गहरे नीले चक्र यानी कि धर्म चक्र है, इसका प्रारूप सारनाथ में स्थित अशोक के सी स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया है। और इसमें कितने तिलियां हैं? इसमें चौबीस तिलियां हैं। कितने तिलियां हैं? चौबीस तिलियां हैं। और जो राष्ट्रीय ध्वज है इसकी लंबाई और चौड़ाई की बात करेंगे तो तीन अनुपात दो के अनुपात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत में कुल कितने क्षेत्रीय परिषद है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पांच क्षेत्रीय परिषद है। कितने क्षेत्रीय परिषद है? पांच क्षेत्रीय परिषद है। बात करते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट की, तो भारत में कुल पांच क्षेत्रीय परिषद है। इसका गठन कौन करता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। और जो इसका अध्यक्ष होते हैं, क्वेश्चन पूछेगा क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो इसका जो अध्यक्ष होते हैं केंद्रीय गृह मंत्री होते हैं। अध्यक्ष कौन होते हैं? गृह मंत्री होते हैं। यानी कि जो इसका अध्यक्ष कौन होते हैं? केंद्रीय गृह मंत्री होते हैं। लेकिन इसका गठन किसके द्वारा किया जाता? गठन राष्ट्रपति करता है, लेकिन अध्यक्ष जो होते हैं यानी कि गृह मंत्री होते हैं। और जबकि यानी कि कह सकते हैं कि जबकि संबंधित राज्यों के जो मुख्यमंत्री होता है, जितने भी राज्य है उसका मुख्यमंत्री होता है, इसका उपाध्यक्ष हो, यानी कि उपाध्यक्ष होते हैं। अध्यक्ष के रूप में गृह मंत्री होंगे, लेकिन उपाध्यक्ष के रूप में यानी कि जितने राज्यों के जो मुख्यमंत्री है वही हो जाएंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि संविधान के अनुच्छेद में प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देने की बात की गई है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अनुच्छेद 350 के एक, अनुच्छेद 350 के एक में हो जाएगा। कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट की बात करेंगे तो भारतीय संविधान अनुच्छेद 350 के एक में प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा यानी कि मातृभाषा में शिक्षा देने की बात कही गई है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में हिंदी भाषा को प्रोत्साहित करने का बात कहा गया है। तीन सौ इक्यावन में हिंदी भाषा का प्रोत्साहन करने की बात कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि किस राष्ट्रपति के निर्वाचन के समय दूसरे चक्र की मतगणना यानी कि मतगणना करनी पड़ी थी, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बीबी गिरी। बीबी गिरी बीबी गिरी की बात करेंगे तो ये भारत के चौथे राष्ट्रपति थे और उनका जो कार्यकाल था उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर तक था। और एक ऐसे, एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति थे यानी कि जिनके निर्वाचन के समय दूसरे चक्र में मतगणना करनी पड़ी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है किसी राज्य के विधान परिषद में सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चालीस। न्यूनतम कम से कम कितना होगा, चालीस होता है। होता क्या है विधान परिषद में सदस्यों की संख्या, यानी कि जो विधानसभा में जो सदस्य होता है, विधानसभा में सदस्य होता है ना, उसका एक तिहाई होना चाहिए, है ना, एक तिहाई से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कम से कम चालीस होना चाहिए। विधानसभा में सदस्यों का एक तिहाई से ज़्यादा विधान परिषद का सदस्य नहीं होना चाहिए, और कम से कम चालीस होना चाहिए। और नेक्स्ट, हाँ, तो इसमें बात करते हैं कि क्वेश्चन पूछेगा वर्तमान में कितने राज्यों में विधान परिषद है, तो हम बात करते हैं यानी कि छः राज्यों में विधान परिषद की सीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा कि निम्न में कौन संघ सूची के अंतर्गत नहीं आता है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, डाक है जो संघ सूची के अंतर्गत नहीं आता, सॉरी डाक तो ये भी करता है, यानी क्वेश्चन क्या कर रहा है, संघ सूची के अंतर्गत नहीं आता है, तो ये हो जाएगा यानी कि लोक स्वास्थ्य हो जाएगा। कौन हो जाएगा, लोक स्वास्थ्य हो जाएगा। बात करते हैं वर्तमान में संघ सूची में अंतर्गत सौ विषय शामिल है, जिसमें संघ सूची में कौन कौन आ जाएगा, टेलीफोन आ जाएगा, डाक आ जाएगा, रक्षा आ जाएगा, संघ आ जाएगा, ये सब यानी कि क्या कर सकते हैं, यानी कि संघ सूची के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, इसमें क्वेश्चन क्या कहा था, यानी कि संघ सूची में नहीं आता है, तो नहीं आता है लोक स्वास्थ्य, और बाकी टेलीफोन रक्षा और डाक है ना जो आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ बावन। राष्ट्रीय परिषद का गठन कब हुआ था, उन्नीस सौ बावन में हुआ था। यानी कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन छह अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था। और इस परिषद के जो अध्यक्ष, क्वेश्चन पूछेगा राष्ट्रीय विकास परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो इसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। और राष्ट्रीय विकास परिषद को यानी कि राष्ट्रीय विकास परिषद को सुपर कैबिनेट की संज्ञा किसने दिया था? क्वेश्चन पूछता है कि राष्ट्रीय विकास परिषद को सुपर कैबिनेट की संज्ञा किसने दिया था? तो के संथानम ने दिया था। किसने दिया था? के संथानम ने दिया था। हो सकता है कुछ पूछेगा किसे सुपर कैबिनेट की संज्ञा दिया गया है, तो कहेंगे कि राष्ट्रीय विकास परिषद को। क्वेश्चन पूछेगा राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था, यानी कि गठन कब हुआ था, तो कहेंगे 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा है कि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि छः वर्ष का होता है। कितने वर्ष का होता है? छः वर्ष का होता है। तो हम बात करेंगे कि जो राज्य लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष एवं सदस्यों का जो कार्यकाल होता है छः वर्ष या बासठ वर्ष की उम्र होता है। इनमें जो भी पहले हो जाएगा, या तो छः वर्ष पहले हो जाए या तो बासठ वर्ष उम्र हो जाए, इनमें से दोनों जो भी पहले पूरा हो जाएगा उसके तहत अवकाश प्राप्त करेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि शारदा एक्ट को किसके कार्यकाल के दौरान पारित किया गया था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, लॉर्ड इरविन। लॉर्ड इरविन के टाइम में शारदा एक्ट पारित किया गया था। हम बात करेंगे कि शारदा एक्ट उन्नीस सौ तीस में हरविलास शारदा के प्रयास से बाल निषेध कानून बना और इसमें क्या हुआ था कि लड़कों का विवाह 18 वर्ष तथा लड़कियों का वह यानी कि जो आयु था 14 वर्ष निर्धारित किया गया था। और उस समय जो वाइसराय कौन था, लॉर्ड इरविन थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लाएंगे ना तो हम सभी का यानी कि डिस्कस करेंगे कि लॉर्ड विलियम बेंटिक का कार्यकाल कब से कब है, लॉर्ड रिपन का कार्यकाल कब से कब है, हम विशेष डिस्कशन करेंगे। लेकिन आज थोड़ा कम टाइम रहने के कारण हम थोड़ा तेज़ी में सौ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा पील कमीशन के सिफारिश के बाद भारतीय सैनिकों तथा यूरोपीय सैनिकों की संख्या का अनुपात कितना था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, दो अनुपात एक, दो अनुपात एक। यानी कि कहने का मतलब हुआ कि भारतीय सैनिक दो रहेगा तो यूरोपीय सैनिक एक रहेगा, दो अनुपात एक के रूप में किया गया है। लेकिन हम कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट की बात करेंगे तो उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ अंठावन के जो उद्घोषणा के बाद पील कमीशन की सिफारिश के अनुसार भारतीय सैनिक और यूरोपीय सैनिक की संख्या का अनुपात पहले तो पाँच अनुपात एक से घटाकर अब दो अनुपात एक कर दिया गया है। पहले था पाँच अनुपात एक, यानी कि पहले पाँच भारतीय तो एक यूरोपीय रहता था, लेकिन उसको घटा के क्या कर दिया, भारतीय दो रहेगा और यूरोपीय एक कर दिया गया। क्वेश्चन पूछेगा कि पील आयोग का संबंध किससे, तो हम कहेंगे कि अठारह सौ सत्तावन के क्रांति से। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसने कहा था कि कांग्रेस याचना करने वाली संस्था है, किसने कहा था? तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बिपिन चंद्र पाल कहा था। किसने कहा था? बिपिन चंद्र पाल कहा था। बात करेंगे एक्स्ट्रा फैक्ट की, तो गर्मपंथी विचार धारा के जो नेता बिपिन चंद्र पाल ने कांग्रेस को याचना करने वाली संस्था कहा था, जबकि लाला लाजपत राय ने इनके अनुसार कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग के उपज थी, इनका कहना था लाला लाजपत राय के। और बाल गंगाधर तिलक ने कांग्रेस के लिए सर्वप्रथम यानी कि क्या कह सकते हैं, विंग शब्द का प्रयोग किया था, वीजिंग शब्द का प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किसने किया था? सर्वप्रथम स्वराज शब्द का जो प्रयोग किया गया था इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दादा सॉरी इसमें जो आंसर हो जाएगा दयानंद सरस्वती हो जाएगा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दयानंद सरस्वती हो जाएगा। हम दयानंद सरस्वती की बात करेंगे तो भारत का मार्टिन लूथर इन्हें कहा जाता है, भारत का मार्टिन लूथर कहा जाता है दयानंद सरस्वती को। और बात करेंगे तो सत्यार्थ प्रकाश की रचना दयानंद सरस्वती किए थे, कब किए थे? तो 1875 में किए थे। अब बात करेंगे दयानंद सरस्वती की तो आर्य समाज की स्थापना भी दयानंद सरस्वती को कहा जाता है। तो हम बात करते हैं कि जो स्वराज शब्द का प्रयोग जो सर्वप्रथम हुआ था दयानंद सरस्वती ही किए थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि सुलेखन क्या है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, सुंदर हस्तलेखन को ही सुलेखन कहा जाता है। तो इसका एक्स्ट्रा फैक्ट की बात करेंगे तो सुंदर यानी कि हस्तलेखन को सुलेखन कहा जाता है। इस्लामिक दृष्टिकोण में सुलेखन की एक कला को एक पवित्र कला माना जाता है। इसका प्रयोग कागज पर तथा पत्थरों पर सजावट के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान अग्निकुंड का साक्ष्य किस स्थान से प्राप्त हुआ? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कालीबंगा। तो कालीबंगा की बात करेंगे तो कालीबंगा का खोज उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था और कालीबंगा जो है घग्गर नदी के किनारे स्थित है और कालीबंगा से ही अलंकृत ईंटों तथा अग्निकुंड का साक्ष्य मिला है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है कठोपनिषद किस वेद का यानी कि उपनिषद है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यजुर्वेद का है। कौन वेद का है? यजुर्वेद का है। तो बात करते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट की। तो कठोपनिषद या बृहदारण्यक तथा ईशोपनिषद या यजुर्वेद का उपनिषद है। और यजुर्वेद के पुरोहित को अर्धायु कहा जाता है। और धनुर्वेद का यानी कि जो धनुर्वेद इसका क्या है? उपवेद है। क्या है? उपवेद है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा किस प्रसिद्ध शासक ने कलिंग को मगध क्षेत्र में मिलाया था? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, महापद्मनंद हो जाएगा। कौन हो जाएगा? महापद्मनंद हो जाएगा। महापद्मनंद की बात करेंगे तो इसका जो शासन था 344 से तीन सौ चौवन ईस्वी पूर्व। और महापद्मनंद नंद वंश के संस्थापक थे। क्या थे? नंद वंश के संस्थापक थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा कि किस अभिलेख में गौतमीपुत्र शातकर्णी की विजय का उल्लेख है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, नासिक अभिलेख। नासिक अभिलेख। गौतमीपुत्र शातकर्णी 106 ईस्वी से 130 ईस्वी के समय सातवाहन वंश के यानी कि पुनरुद्धार हुआ और इसने शकों से मालवा तथा काठियावाड़ छीन लिया था। और इसने क्या किया था कि सर्वप्रथम अपने नाम के आगे क्या अपनी माता का नाम लगाया था। और नासिक अभिलेख इसके क्या किसका वर्णन मिलता है? विजय का वर्णन किस अभिलेख में मिलता है? तो नासिक अभिलेख में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि जिले इलाही का उपाधि किस प्रसिद्ध शासक ने धारण किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बलबन हो जाएगा। किसने धारण किया था? बलबन हो जाएगा। बलबन की बात करेंगे तो बलबन ने राजत्व का नया सिद्धांत प्रतिपादन किया था। यह प्रथम सुल्तान था जिसने राजत्व का क्या किया था? सुस्पष्ट व्याख्या किया था। और जिसने क्या किया था? जिले इलाही का, यानी कि जिले इलाही का मतलब होता है ईश्वर के प्रतिनिधित्व की उपाधि भी धारण किया था। और बलबन की बात करेंगे तो सीधा और पैगोश प्रथा शुरुआत किया था। और बलबन की बात करेंगे तो बलबन यानी कि क्या कह सकते हैं, सैन्य विभाग एक यानी कि सैन्य विभाग था, उसको क्या कहते हैं, ध्यान नहीं आ रहा, हम्म, सैन्य विभाग है उसको। बलबन ने जो सैन्य विभाग की स्थापना किया था, दीवाने अर्ज किया था। क्या किया था? दीवाने अर्ज। जैसे मैं मोहम्मद बिन तुगलक की बात करेंगे तो मोहम्मद बिन तुगलक कृषि विभाग की स्थापना किया था, उसे क्या का क्वेश्चन पूछेगा, उसे क्या कहते हैं, तो दीवाने को ही कहते हैं। उसके बाद क्वेश्चन पूछेगा कि दीवाने मुख्तराज किसने शुरू किया, तो हम बात करेंगे अलाउद्दीन खिलजी। उसके बाद बोलेगा कि दीवाने बंदगान किसने शुरू किया, तो F S T Firoz Shah Tughlaq. दीवाने खैरात एफ एस टी, दीवाने इश्तियाक F S T Firoz Shah Tughlaq. याद रखना है ये जो तीनों है फिरोज शाह तुगलक। खैवा ख से खैरात, दीवाने खैरात एफ एस टी, ख ई से इश्तिहाक, दीवाने इश्तिहाक फिरोज शाह तुगलक, अब्बास से दीवाने बंदगान फिरोज शाह तुगलक। तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा बलबन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की आप बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि मजहरनामा की घोषणा अकबर ने किस वर्ष किया, तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पंद्रह सौ उनासी में हो जाएगा। कब हो जाएगा? पंद्रह सौ उनासी में हो जाएगा। अब बात करते हैं अकबर ने मजहरनामा की घोषणा पंद्रह सौ उनासी में किया था, लेकिन मजहरनामा के द्वारा अकबर ने स्वयं को धर्म के मामले में सर्वोच्च यानी कि क्या हो गया था, बना लिया था। और ग्यारह सौ सॉरी यानी कि क्या कह सकते हैं पंद्रह सौ पचहत्तर में इबादत खाना की स्थापना किया था और सभी धर्म को इबादत खाना में जाने के लिए प्रवेश पंद्रह सौ अठहत्तर में शुरुआत किया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, और इबादत खाना एक तरह से पूजा घर कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है किस देश के सहयोग से राजा महेंद्र प्रताप के राजा महेंद्र प्रताप ने काबुल में अंतरिम सरकार की स्थापना की थी, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जर्मनी में। यानी कि किस देश के सहयोग से राजा महेंद्र प्रताप ने काबुल में अंतिम सरकार की स्थापना किया था, यानी कि किए थे, तो जर्मनी के सहयोग से। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन पूछेगा यानी कि कब यानी कि सहयोग किए थे, तो हम कहेंगे कि उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में। कब? उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि प्रथम बार अलग पाकिस्तान के निर्माण का प्रस्ताव कब पारित किया गया था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा 1940 में। मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन 1940 में पहली बार अलग पाकिस्तान के निर्माण का प्रस्ताव पारित किया गया था और मुस्लिम लीग ने 23 मार्च 1943 को पाकिस्तान दिवस के रूप में मनाया था। कब मनाया था? 23 मार्च 1943 को। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, मैथ है, तो इसको हम मैथ के वीडियो में सॉल्यूशन करेंगे तो इसका सॉल्यूशन कर देंगे। तो इसका अब वैसे भी इसमें चार पाँच मैथ से ज़्यादा नहीं होगा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। इसका जब सॉल्यूशन कीजिएगा इसका जब आप सॉल्यूशन कीजिएगा, इसका जब आप सॉल्यूशन कीजिएगा तो इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर एक आ जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में भी मैथ है, नेक्स्ट क्वेश्चन में भी क्या है, मैथ है। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की भी बात करेंगे अट्ठाईस नंबर का, तो अट्ठाईस नंबर का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम भी बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में यानी कि उनतीस नंबर का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। और ये सब मैथ सिंपल है, ऐसे हम मैथ का भी सॉल्यूशन करते हैं, जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो अट्ठाईस नंबर ये भी मैथ है, तो इसका जो आंसर सॉरी तीस नंबर का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन जी क्या आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना कब किया गया, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उन्नीस सौ उनहत्तर, यानी कि कह सकते हैं सी I S F का स्थापना पूछ रहा है तो उन्नीस सौ उनहत्तर, जबकि C R P F C R P के बोलेगा तो उन्नीस सौ उनचालीस में, सी आर पी एफ के बोलेगा तो उन्नीस सौ उनचालीस में हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे और, और जो जिसको भी सी I S F में जो नौकरी होता है यानी केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल में होता है तो उसको बस क्या कह सकते हैं, इसका इनका जो कार्य मिलता है औद्योगिक परिसर में ही काम करने के लिए का काम मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा देश है जो क्षेत्रफल तथा जनसंख्या दोनों क्षेत्र में समान है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ब्राज़ील। ब्राज़ील में यानी कि कह सकते हैं कि क्षेत्रफल में भी समान है और जनसंख्या में भी समान है, यानी कि दोनों में समान है और दोनों में पाँचवा नंबर पे आएगा। पहला नंबर की बात करेंगे क्षेत्रफल में रूस आ जाएगा, दूसरा में हम सॉरी क्षेत्रफल में पहला नंबर में कौन आ जाएगा, रूस तो आएगा ना, सही तो है, रूस आ जाएगा। अब दूसरा की बात करेंगे तो कनाडा आ जाएगा, तीसरा की बात करेंगे तो चीन आ जाएगा, चौथा की बात करेंगे अमेरिका आ जाएगा, पांचवा की बात करेंगे तो ब्राज़ील आ जाएगा। तो इस तरह से है, आप ट्रिक के रूप में भी याद कर सकते हैं, रुक चीन अब आ भारत। और जनसंख्या की बात करेंगे तो पहला नंबर में चीन आ जाएगा, दूसरा में भारत आ जाएगा, तीसरा में अमेरिका आ जाएगा, चौथा में इंडोनेशिया, लेकिन पांचवा में फिर ब्राज़ील। यानी कि कह सकते हैं कि जनसंख्या और क्षेत्रफल में पांचवा स्थान पर ब्राज़ील, दक्षिण अमेरिका का एक देश ब्राज़ील है जो। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि कंचनजंगा पर्वत हिमालय के किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। किसमें आ जाएगा? बृहद हिमालय में आ जाएगा। किसमें आ जाएगा? बृहद हिमालय में आ जाएगा। और कंचनजंगा की जो ऊंचाई है पचासी सौ छियासी मीटर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, बृहद हिमालय कहे या हिमाद्री कहे, दोनों एक ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि मालदीव एवं मिनिकाय के मध्य कौन सा चैनल अवस्थित है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, आठ डिग्री चैनल। कौन हो जाएगा? आठ डिग्री चैनल हो जाएगा। और बात करते हैं कि मालदीव तथा मिनिकाय के मध्य आठ डिग्री चैनल है, लेकिन क्वेश्चन पूछेगा कि नौ डिग्री चैनल किसके बीच अवस्थित है, तो कहेंगे कि लक्षद्वीप और मिनिकाय के बीच अवस्थित है। और उसके बाद क्वेश्चन पूछेगा कि जो दस डिग्री चैनल है किसके बीच है, तो हम कहेंगे छोटा अंडमान तथा निकोबार के मध्य स्थित है दस डिग्री चैनल। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि, कि बिहार जलप्रपात किस नदी के पर स्थित है, तो इसका सही आंसर टोंस नदी हो जाएगा। कौन नदी? टोंस नदी हो जाएगा। और इसकी जो ऊंचाई की बात करेंगे तो ऊंचाई है सौ मीटर, सौ मीटर। इसकी ऊंचाई कितना है? सौ मीटर है। और क्वेश्चन पूछेगा टोंस नदी किसकी सहायक नदी है, तो हम कहेंगे जमुना की सहायक नदी टोंस है। किसकी सहायक नदी? जमुना की। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि लाल मिट्टी का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि लौह ऑक्साइड हो जाएगा। लौह ऑक्साइड हो जाएगा, यानी कि लाल मिट्टी का लाल रंग लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है। यह एक अम्लीय प्रकार की मिट्टी है तथा इसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी होता है। इसमें क्या होता है कि नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी होता है इस मिट्टी में। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि प्रायद्वीपीय भारत में सिंचाई का प्रमुख साधन क्या है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तालाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तालाब हो जाता है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछता है कि तमिलनाडु में जो सर्वाधिक सिंचाई होता है किससे होता है, तो हम कहेंगे तालाब से होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा है कि कुलसी एवं धनश्री किसकी सहायक नदी है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ब्रह्मपुत्रा का हो जाएगा। ब्रह्मपुत्रा नदी के उद्गम की बात करेंगे तो मानसरोवर झील से है, जहाँ से सिंधु नदी भी उद्गम स्थान सिंधु नदी का भी मानसरोवर झील है। तो यानी कि कह सकते हैं कि ब्रह्मपुत्रा नदी का उद्गम स्थान तिब्बत के में जो स्थित है मानसरोवर झील, वहाँ से उद्गम स्थान है। और ये यानी कि तिब्बत होते, भारत होते बांग्लादेश में प्रवाहित होती है। और ब्रह्मपुत्रा के जो कुछ सहायक नदियाँ हैं, जिसमें हो गया कुलसी हो गया, धनश्री हो गया, मानस हो गया, तीस्ता हो गया, ये सब ब्रह्मपुत्रा के सहायक नदी हैं। और ब्रह्मपुत्रा जो प्रवेश करती है अरुणाचला, अरुणाचल प्रदेश में यंगायाप दर्रा से होते हुए प्रवेश करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा निम्नलिखित में कौन सी झील की अवस्थिति केवल एक देश में है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, मिशिगन। मिशिगन झील जो अमेरिका में स्थित है, सिर्फ अमेरिका में। लेकिन ये सुपीरियर की बात करेंगे तो अमेरिका कनाडा के बॉर्डर पर हो जाएगा। और सिर्फ यही है मिशिगन झील है जो सिर्फ अमेरिका में है, यानी कि एक देश में है। और बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के, और बात करेंगे मिशिगन झील की बात करें तो इसका जो क्षेत्रफल फैला हुआ है सत्तावन हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है क्या कि फॉकलैंड, फॉकलैंड जलधारा का संबंध किस महासागर से है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अटलांटिक महासागर में। कौन महासागर में? अटलांटिक महासागर में। अब बात करते हैं, देखिए फॉकलैंड जलधारा है जो अटलांटिक महासागर में है, लेकिन कैसा है? ठंडी है। कैसा है? ठंडी है। और जो ठंडी की बात करेंगे तो लेब्राडोर हो गया, कनारी हो गया, बेंगुएला हो गया। याद रखिए फॉक लेवे, ये जो हो जाएगा ठंडी है। फो से फॉकलैंड, फो क, क से कनारी, ले से यानी कि लेब्राडोर, अब ले बे, बे से बेंगुएला, ये जो है कह सकते हैं कि ठंडी है, लेकिन कहाँ के? अटलांटिक के। लेकिन अटलांटिक महासागर के गर्म जलधारा कौन कौन है? तो कहेंगे कि गर्म, तो ये नाम से गर्म है, गल्फ स्ट्रीम। उसके बाद फ्लोरिडा जलधारा, ये भी अटलांटिक का है। और एक है इरमिंजर जलधारा है, एक गर्म है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रोहिल्ला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में अवस्थित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश। कहाँ हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश। और यह बात करेंगे यहाँ जो है ना कस्तूरी हिरण, भूरा भालू तथा पहाड़ी तेंदुआ के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, भारत में द्वितीय हरित क्रांति शुरुआत कब हुआ? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उन्नीस सौ तिरासी चौरासी हो जाएगा, उन्नीस सौ तिरासी चौरासी हो जाएगा। और पहली हरित क्रांति की बात करेंगे तो उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में हुआ था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, next question next question next question में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि पड़ोसी देश म्यांमार के साथ कितने भारतीय राज्यों की सीमा साझा करता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चार। कितने? चार हो जाएगा। और कौन कौन की बात करेंगे तो कहेंगे कि ऊपर में अरुणाचल, उसके बाद नागालैंड, उसके बाद मणिपुर, उसके बाद मिजोरम, तो चार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा दर्रा उत्तराखंड में अवस्थित नहीं है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नथुला। नथुला दर्रा सिक्किम में है और बाकी सब उत्तराखंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का प्रतीक चिन्ह निम्न में से क्या है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ताड़ वृक्ष के सामने एक बाघ है। क्या है? ताड़ वृक्ष के सामने एक बाघ है। आरबीआई की स्थापना की बात करेंगे तो इसकी स्थापना 1935 में हुआ था और इसका जो मुख्यालय है मुंबई में है। आरबीआई की बात करेंगे तो जेसी हिल्टन आयोग के सिफारिश पर किया गया था और इसका जो राष्ट्रीयकरण किया गया था उन्नीस सौ उनचास में किया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे और भारत का केंद्रीय बैंक को रूप में हम आरबीआई को जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा है यानी कि नगद आरक्षित अनुपात तथा खुले बाजार की यानी कि संक्रियाओं में यानी कि विचरण किसके साधन है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मौद्रिक नीति। कौन हो जाएगा? मौद्रिक नीति हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि अन्नपूर्णा योजना की शुरुआत किस वर्ष किया गया था? इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दो हज़ार, दो हज़ार ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे और इसमें हुआ क्या कि अन्नपूर्णा योजना जो किया गया था ना, यानी कि गाजियाबाद से किया गया था, इसका उद्देश्य था कि गरीब यानी कि देश में जो गरीब नागरिक है उसको भोजन उपलब्ध करवाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है वाई के अलग समिति का संबंध किससे है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गरीबी से है। किससे है? गरीबी से है। इसमें हुआ था क्या कि जिसमें बाई अलग समिति का संबंध गरीबी से, इस समिति ने पहली बार शहरी तथा ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के लिए अलग कैलोरी की मात्रा का निर्धारित किया था, जिसमें कहा था एक का इक्कीस यानी कि इक्कीस सौ कैलोरी तथा एक चौबीस सौ कैलोरी। हम इक्कीस सौ कैलोरी की बात करेंगे तो एक यानी कि कह सकते हैं शहरी के लिए किया गया था इक्कीस सौ और चौबीस सौ की बात करेंगे तो एक ग्रामीण के लिए चौबीस सौ की यानी कि ग्रामीण में चौबीस सौ कैलोरी।
और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें कह रहा है कि किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान चौदह प्रमुख व्यवसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो इसका सही आंसर उन्नीस सॉरी इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इंदिरा गांधी। और चौदह बड़े राष्ट्रीय बैंकों का जो गठन किया गया था पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। उस समय यानी कि कह सकते हैं कि उसमें पीएम प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी थे। लेकिन कहेगा छः बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण तो उन्नीस सौ अस्सी में किया गया था। चौदह बड़े बैंकों का उन्नीस सौ उनहत्तर में उस समय इंदिरा गांधी थे थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है planning planning and the poor पुस्तक के लेखक, प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बी एस मिन्हास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है विश्व विरासत संधि पर भारत ने किस वर्ष हस्ताक्षर किया, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि उन्नीस सौ छिहत्तर हो जाएगा। कब हो जाएगा? उन्नीस सौ छिहत्तर हो जाएगा। हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारतीय वन प्रबंधक संस्थान का मुख्यालय कहाँ है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, भोपाल हो जाएगा। और भारतीय वन प्रबंधन संस्थान बोलेगा तो भोपाल हो जाएगा, लेकिन जबकि बोलेगा कि राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान तो नागपुर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है निम्नलिखित में कौन इनपुट डिवाइस का उदाहरण नहीं है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, प्रिंटर है। कौन है? प्रिंटर, जबकि और सभी है जो आउटपुट डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है निम्न निम्न में किसका संबंध ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कटौती से है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योटो प्रोटोकॉल। किससे है? Kyoto protocol. और जो क्योटो प्रोटोकॉल का जो यानी कि कह सकते हैं जापान का एक शहर है क्योटो प्रोटोकॉल, क्योटो, उस शहर में आयोजित किया गया था कब, तो कहेंगे कि उन्नीस सौ संतानवे में आयोजित किया गया था। तो इसमें हुआ था क्या कि जो ग्रीन हाउस गैस है ना, उत्सर्जन होता है ना, उसी के बारे में चर्चा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत में गुणवत्ता के दृष्टिकोण से एगमार्क एक्ट कब लागू किया गया था, तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, उन्नीस सौ सैंतीस हो जाएगा, उन्नीस सौ सैंतीस हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि हाल ही में किस भारतीय पहलवान ने पैंसठ किलोग्राम के यानी कि वर्ग में विश्व के नंबर वन रैंकिंग हासिल किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बजरंग पुनिया। कौन हो जाएगा? बजरंग पुनिया हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष में अपना पहला सैन्य अभ्यास शुरू किया है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, फ्रांस हो जाएगा। किसने? फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, इसमें हम डिस्कशन नहीं करेंगे, थोड़ा तेजी चलेंगे। 10 मार्च 2021 को किस स्कॉर्पियन पनडुब्बी को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, आईएनएस करंज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा है किस कंपनी ने भारत में महिला सशक्तिकरण के लिए अनुदान में 25 मिलियन अमेरिकी डॉलर का अनावरण किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, गूगल। कौन हो जाएगा? गूगल बाबा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि हाल ही में जारी किए गए ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 में भारत का स्थान कैमा है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, 140 है, इक्कीस में 140 है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा कि 7 मार्च 2021 को एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में अरबपति यानी कि ओलिवियर डसॉल्ट का निधन हो गया, वह किस देश के संसद के सदस्य थे? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, फ्रांस के थे। कहाँ के थे? फ्रांस के थे। यानी कि राफेल बनाने वाली कंपनी दसॉल्ट के मालिक ओलिवर दशा की हाल ही में हेलीकॉप्टर क्रैश में मौत हो गई। यानी कि ओलिवर जो दशा है फ्रांस के संसद के सदस्य भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि राज्यसभा और लोकसभा टीवी का विलय करके एक संयुक्त चैनल की शुरुआत किया गया है, इसका क्या नाम है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, संसद टीवी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संसद टीवी हो जाएगा। राज्यसभा टीवी लोकसभा टीवी का विलय करके एक नए चैनल संसद टीवी रखा गया है। रिटायर्ड आईएएस अधिकारी रवि कपूर को एक साल के लिए इसका सीईओ नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट किया गया, नेक्स्ट की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में से कौन सा शहर ईज ऑफ लिविंग 2020 की सूची में पहले स्थान पर है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बंगलुरु। कहाँ? बंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय ने कैच the rain अभियान की शुरुआत किया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जल शक्ति मंत्रालय।
गजेंद्र सिंह शेखावत। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, चुनाव आयोग ने पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव को कितने चरणों में कराने जाने यानी कि करा दिया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आठ चरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, करा है हाल ही में किस राज्य ने प्लास्टिक कचरे से निर्मित पहली सड़क का निर्माण किया गया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, त्रिपुरा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हाल ही में राज्यसभा में विपक्ष नेता के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, मल्लिकार्जुन खड़गे, मल्लिकार्जुन खड़गे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कि किस राज्य सरकार ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन वॉरियर मेमोरियल का निर्माण करने की घोषणा किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उड़ीसा। तो अड़सठ का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उड़ीसा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि किस केंद्रीय मंत्री ने हाल ही में ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, राजस्थ यानी कि राजनाथ सिंह। कौन? राजनाथ सिंह है जो रक्षा मंत्री है ना, राजनाथ सिंह, यानी कि ई छावनी पोर्टल लॉन्च किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में we will be surely sustain पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, अभिजीता गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने काला नमक चावल महोत्सव का शुभारंभ किया है? तो इसका जो सही answer option number option number C हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। कौन हो जाएगा? उत्तर प्रदेश हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, उत्तर प्रदेश के शायद सिद्धार्थ नगर था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि हाल ही में किसे हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, अनामिका। सही आंसर ऑप्शन नंबर एक अनामिका हो जाएगा। यानी कि किसके लिए दिया गया था? तो टोकरी में दिंगत के लिए दिया गया था। और ये जो साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया बीस भाषाओं में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा है कि एस्टोनिया की पहली महिला, एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, काजा कलास। कौन हो जाएगा? काला काजा कलास, एस्टोनिया की पहली महिला। और बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि वर्ल्ड वेटलैंड्स डे 2021 का थीम क्या है? तो इसका आंसर, सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। इक्कीस का थीम बोला है वेटलैंड्स एंड वाटर हो जाएगा, वेटलैंड्स एंड वाटर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है? करा है कि आर्थिक सर्वेक्षण बीस इक्कीस के अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 में भारत के जो वास्तविक जीडीपी कितने प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ग्यारह प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा है कि इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के अवार्ड के लिए किस अभिनेत्री को चुना गया है? किस अभिनेत्री को चुना गया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, रजनीकांत हो जाएगा। कौन हो जाएगा? रजनीकांत। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि जनवरी 2021 में किस राज्य में 1600 टन लिथियम भंडार की खोज की गई है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कर्नाटक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी कर्नाटक हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इक्यानवे यानी कि इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए फोकस देश के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बांग्लादेश हो जाएगा। कौन? बांग्लादेश हो जाएगा। दस जनवरी 2021 को इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए फोकस देश बांग्लादेश। शेख हसीना जुल्फों वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय के प्रमुख यानी कि हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, N V Ramana. Next question की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? हाल ही में दिए गए घोषणा के अनुसार भारत किस देश में रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करेगा? तो इसका सही answer option number B Bangladesh. Next question की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करना है? नेक्स्ट क्वेश्चन में दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की दिशा किस पर निर्भर करती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, उनके अपने तापमान पर, उनके अपने तापमान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा नीले रंग तथा हरे रंग के मिश्रण से कौन सा रंग प्राप्त होता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, श्यान हो जाएगा। कौन हो जाएगा? श्यान हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन करा ध्वनि ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किसके यानी कि माध्यम से किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, माइक्रोफोन के द्वारा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है? निम्नलिखित में कौन सा आभासी बल का उदाहरण है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अपकेंद्रीय बल।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा कि विद्युत चालकता की यूनिट क्या है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? महो हो जाएगा। क्या हो जाएगा? महो हो जाएगा। पर नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी घट जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में करा निम्नलिखित में कौन सी धातु जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन उत्पन्न नहीं करती है? तो इसका जो सही answer option number B cadmium हो जाएगा। कैडमियम नहीं करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में कौन किसे भूरा कोयला कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लिग्नाइट। लिग्नाइट को भूरा कोयला कहा जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि किस, यानी किस कारण फिटकरी रक्त स्राव को रोकने के, यानी कि रोकने में सहायक होती है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, स्कंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में करा जल गैस निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा C O plus H two, C O plus H two. Next question की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि रेयन का निर्माण निम्न में से किससे किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सेलुलोज। सेलुलोज और सेलुलोज पॉलीसेकेराइड शर्करा, सॉरी पॉली, ठीक तो है, पॉलीसेकेराइड शर्करा है। कैसा शर्करा? सेलुलोज हो गया, ग्लाइकोजन हो गया, ये सब जो सभी है, या काइटिन हो गया, ये सब पॉलीसेकेराइड शर्करा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? मोनाजाइट में निम्न में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, थोरियम हो जाएगा। कौन हो जाएगा? थोरियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि रेडियो सक्रियता निम्न में से किसका प्रमुख गुण है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, नाभिक का। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि वनस्पति घी के औद्योगिक उत्पादन में कौन सी विधि प्रयोग में लाई जाती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अपचयन। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? निम्नलिखित में से किस विटामिन का संश्लेषण यकृत द्वारा किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक, विटामिन ए, यकृत द्वारा। यकृत को हम कलेजा भी बोलेंगे, जिगर भी बोल सकते हैं। यकृत को कलेजा, जिगर और लीवर भी बोल देंगे यकृत को। और नेक्स्ट, और यकृत है ना, इसका जो वजन होता है डेढ़ से दो के जी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, और कोई भी व्यक्ति यदि टॉक्सिन पदार्थ खाता है तो लीवर में ही यानी कि यकृत में ही जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, भ्रूण की अपरापोषित किसमें सहायक होती है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उत्सर्जन में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, सर्व यानी कि सर्वात सर्वात्रिक रक्तदाता वे लोग हैं जिनका रुधिर वर्ग होता है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। और इसमें भी देखिए सर्वदाता में भी ओ यदि निगेटिव पॉजिटिव दे रहेगा तो ओ निगेटिव होता है, यानी कि सर्वदाता ओ निगेटिव। लेकिन सर्वग्राही की बात करेगा ना तो ए बी, आई ए बी में सर्वग्राही ए बी निगेटिव होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो इस नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा कि सीरा के द्वारा फेफड़ों से हृदय में शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फुफ्फुस सिरा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, गुणसूत्र में होते हैं, तो गुणसूत्र में क्या होते हैं, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, डीएनए तथा प्रोटीन। और लास्ट और नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कालाजार नामक रोग किसके द्वारा संचारित होता है, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी सिकता मक्खी। तो हम आज सौ तक क्वेश्चन सॉल्यूशन के, लेकिन पूरा तो डिस्कस नहीं किए, लेकिन नेक्स्ट वीडियो से जो लाएंगे ना उसमें थोड़ा डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज भाई इतना ही, और हाँ ध्यान दीजिएगा, अभी जो हम वीडियो लोड कर रहे हैं इसमें हिस्ट्री भी लोड कर रहे हैं और मैथ्स का सेट भी लोड कर रहे हैं और सुपर ट्वेंटी का भी जो मैथ का सेट लोड कर रहे थे। और अभी फिलहाल फिलहाल बिहार एसएससी में जो क्वेश्चन जिस टाइप का पूछा जा सकता है वो स्टार्ट किए हुए हैं। तो बस आज भर इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।